दोस्तों, जो Electrician के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग देख रहे थे उसका यह तीसरे भाग का वीडियो है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्ज़ाम वगैरह में या इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाता है, तो इन प्रश्नों को आप डिटेल में समझ लें। देखिए, पहला प्रश्न है कंटिन्यूटी क्या है। देखिए, कंटिन्यूटी जो होती है यह अक्सर आपको जब इंडस्ट्री में आप काम करने जाएंगे तो वहां पर यह शब्द जरूर सुनने के लिए मिलेगा कि कंटिन्यूटी, तो आपको कंफ्यूजन होगी। या किसी भी उपकरण को, जैसे कि आपको मोटर है, प्रेस है, पंखा है या कोई भी चीज़ है, मान लीजिए कोई भी इक्विपमेंट है electrical का, यदि आपको उसको चेक करना है, पता करना है कि वो सही है कि नहीं सही है, तो उसमें मेन भूमिका जो हमारा यही कंटिन्यूटी निभाता है। अगर आप कंटिन्यूटी जान जाएंगे तो आप उस उपकरण को चेक कर लेंगे, पता कर लेंगे कि वो उपकरण आपका सही है कि नहीं सही है। अब आइए जानते हैं कि कंटिन्यूटी आखिर होती क्या चीज़ है। देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि हमारा कोई एक, यह एक रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है। अब इस प्रतिरोध में यहां पे मान लीजिए हमको यह चेक करना है, या प-, यह प्र-, जो प्रतिरोध है हमारा, मान लेते हैं हम प्रेस का प्रतिरोध है, हमारा प्रेस होगा या पंखा होगा या कोई भी चीज होगी, उसके अंदर कॉइल होगी ना, इस तरह से कॉइल होगी, ठीक। अब यह कॉइल ही है समझ लीजिए, ये भी मान लीजिए, तो इसमें सप्लाई यहां पर देंगे तो हमें यहां पर मान लीजिए यहां पे हम फेस देते हैं और यहां पर हमें न्यूट्रल देंगे तो हमारा ये पंखा चलने लगेगा, यही तो होता है। अब लेकिन इस पंखे में हम फेस और न्यूट्रल जो देंगे वो कब देंगे? पहले तो हमें इस, मान लीजिए हमारा कोई नया पंखा है या वाइंड होकर के पंखा आया है या काफ़ी दिनों से रखा हुआ हमारा पंखा है, तो उसको हम क्या करेंगे, पहले उसको चेक करेंगे ना। तो चेक करने में ही हमें कंटिन्यूटी की जरूरत पड़ती है। कंटिन्यूटी क्या होती है कि यह हम किसी सीरीज लैंप से भी चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी, या हम मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी, ठीक है। यह क्या करता है कि जैसे आप जब मल्टीमीटर चेक करेंगे तो उसके ऊपर एक बजर का एक ऑप्शन आएगा। देखिए, जैसे कि हमारा ये मल्टीमीटर है, सीरीज लैंप से भी हम इसी तरह से चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर ये देखिए बजर का सिंबल दिया गया है, अगर आप देख पा रहे हो तो यह बजर का सिंबल यही बताता है कि कंटिन्यूटी यहीं से पता चलती है हमें। कंटिन्यूटी में क्या होगा कि ये जो दोनों तार होते हैं मल्टीमीटर के, जब भी आप इंडस्ट्री में जाएंगे या कहीं पर भी आपको किसी चीज़ को चेक करना होगा तो आपको इसी तरह से दो तार मिलेंगे। इन दोनों तारों को जब आप टच कराएंगे ना, देखिए आवाज़ हो रही है, मतलब ये कंटिन्यूटी बता रहा है। अब किसी चीज़ की कंटिन्यूटी आपको चेक करनी है तो कैसे चेक करेंगे? जैसे कि हमारा ये एक तार है, ठीक है। अब इस तार की हमें अगर कंटिन्यूटी चेक करनी है कि तार हमारा कैसा है, इसमें हम सप्लाई दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, कोई भी चीज़ की आपको कंटिन्यूटी चेक करनी है तो सिंपल तरीका है, इन दोनों तारों को आपको यहां पर और यहां पर इस तरह से आप लगा देंगे, ठीक।
देखिए इस तरह से आप लगाएंगे तो ये बताएगा इस तरह से बजर करके, मतलब कि ये तार हमारा एकदम सही है, इसको हम यूज कर सकते हैं, इसमें कंटिन्यूटी है, ठीक है। तो ये चीज होती है हमारी कंटिन्यूटी, मतलब यहाँ पर और यहाँ के बीच में कोई भी ब्रेक नहीं है, तार ये हमारा टूटा नहीं है। इसी तरह कोई भी पंखा है, प्रेस है या कोई भी चीज़ है, मोटर है, उसकी भी हम कंटिन्यूटी चेक करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले कंटिन्यूटी में मोटर में भी जो टर्मिनल होंगे उनको इस तरह से आप लगा करके चेक कर लेंगे कि उसमें कंटिन्यूटी है कि नहीं। कंटिन्यूटी मतलब हो गया कि उसकी जो अगर हम सप्लाई देंगे तो सर्किट पूरी हमारी पूरी होगी कि नहीं पूरी होगी, तो वो हमारी कंटिन्यूटी होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कंटिन्यूटी क्या चीज़ होती है। अगला है हमारा safety shoe के क्या फायदे हैं। देखिए safety shoe जो होता है यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण सुरक्षा उपकरण होता है किसी व्यक्ति के लिए। इसका प्रयोग इंडस्ट्री वगैरह में जरूर करना चाहिए। इसमें होता क्या है कि जो safety shoe होता है हमारा, वह इस तरह से हमारा safety shoe होता है, ठीक है ना, इस तरह से होता है हमारा safety shoe. इसमें दो प्रकार के हमारे safety shoe आते हैं, एक मैकेनिकल के आते हैं और एक हमारा electrical का आता है। अब मैकेनिकल का जो हमारा आता है वो तो सिंपल safety shoe होता है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता है। उसमें क्या होता है, सिंपल इस जगह पर यहाँ पर इस तरह से एक स्टील की कटोरी यहाँ पे बनी हुई लगी हुई होती है। उससे क्या होता है कि जैसे मान लीजिए मैकेनिकल का काम है, ज़्यादा वजन का काम है, मान लीजिए किसी कारण से हाथ से अगर कोई चीज़ छूट गई, मान लीजिए कोई वजनी चीज़ आप लेके जा रहे हैं, कोई कारण से वो हाथ से छूट गई तो आपके पंजों पर गिर जाएगी, पंजों पर गिरेगी तो आपकी उंगली कट जाएगी या बहुत ज़्यादा चोट लग जाएगा। तो उस वक्त यह safety shoe क्या करता है कि यह हिस्सा पूरा का पूरा सुरक्षित कर देता है, जिससे कि कोई भी चीज़ गिरेगी तो आपके उंगलियों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो हमारा electrical का safety shoe होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। इसमें क्या होता है कि इस जगह पर स्टील की जगह पर प्लास्टिक की कटोरी डाली जाती है, ठीक है। मजबूत उतनी ही होती है, उतना ही वह वजन सह सकती है, लेकिन वो प्लास्टिक की होती है। प्लास्टिक की इसलिए होती है कि चूंकि मान लीजिए ज़मीन से अगर कंटिन्यूटी मिलती है तो अगर आपका जो है पैर जो है वह उससे मतलब जैसे मान लीजिए आप सप्लाई पे काम कर रहे हैं और ये स्टील की कटोरी है, अगर अर्थ मिल गया तो यह पूरा एक कंडक्टर का काम करने लगेगा, आपको शॉक लग सकता है, तो प्लास्टिक की कटोरी यहाँ पे लगाई जाती है। और दूसरा इसमें क्या चीज़ फ़ायदा होता है कि इसकी जो तलवा होता है ना, जो इसकी सोल होती है, वह एक स्पेशल प्रकार के इंसुलेशन से, मतलब स्पेशल प्रकार के रबड़ होती है, उसको चेक किया जाता है कि जैसे कि मतलब इसमें भी कैटेगरी वाइज कई जगह पर स्पेसिफाइज कर दिया जाता है जूतों को कि जो जूते होते हैं इनको चेक किया जाता है कि कुछ केवी पर इनकी वोल्टेज को चेक किया जाता है। 440 पर तो चेक ही किया जाता है, कुछ केवी तक, एक केवी तक लगभग चले जाते हैं लेकर के चेक करने के लिए कि यहाँ पर एक तार रखते हैं और ऊपर एक तार रखते हैं सोल पे, सोल के ऊपर एक तार रखते हैं, तो चेक करते हैं अगर कंटिन्यूटी मतलब सप्लाई अगर पास हो जा रही है तो मतलब यह सोल हमारा ख़राब है।
कुल मिला करके बीच में कंटिन्यूटी नहीं होनी चाहिए। अगर हम सप्लाई रखते हैं तार को, जैसे एक तार फेस का ये हुआ और ये फेस का एक, एक तार ये हुआ, इन दोनों के बीच में ही जूता रख दिया जाता है। अगर कंटिन्यूटी आ जाती है तो हमारा वो सोल जो है वो सही नहीं है। मतलब कुल मिला करके कि अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए कि 440 वोल्ट पे काम कर रहा है और कहीं किसी कारण से अगर वो फेस तार को छू भी लेता है या 220 वोल्ट पे काम कर रहा है, अगर किसी कारण से वो तार छू भी लेता है तो अगर वो safety shoe पहने हुए है तो ज़मीन से उसका संपर्क ना हो। अगर ज़मीन से संपर्क हो जाएगा तो उसको शॉक लग जाएगा। अब वो ज़मीन से उसका संपर्क ही नहीं होगा तो उसको शॉक लगेगा ही नहीं। तो इसलिए safety shoe पहनना बहुत ज़रूरी है कि आपके पैरों की भी सुरक्षा करता है और प्लस आपको विद्युत से भी सुरक्षा करता है। अगला है हमारा fuse. अब fuse क्या चीज़ होती है? देखिए fuse जो होता है किसी सर्किट का सबसे कमज़ोर हिस्सा होता है, ठीक है, कमज़ोर हिस्सा होता है। अब कमज़ोर हिस्सा कैसे होता है कि देखिए मैंने आपको कई जगह पे बताया भी है। देखिए कोई जैसे मान लीजिए हमारा ये switch है, ठीक है, इस switch में हमने फेस फेस दे दिया और यहाँ पर हमने न्यूट्रल दे दिया। अब यहाँ पे क्या है, अगर सप्लाई में किसी प्रकार से यहाँ पर शॉर्ट सर्किट होता है तो क्या होगा, यह बल्ब हमारा अगर कहीं से भी कोई दिक्कत आती है, शॉर्ट सर्किट होता है या ओवर करंट होता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो क्या होगा, पूरी की पूरी wiring हमारी जल जाएगी। ये switch जो है या इसके अंदर जो ज़्यादा कैपेसिटी होगी ना, करंट ये तो पास कर देगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें, ये बंद ही नहीं करेगा सप्लाई को। लेकिन अगर किसी कंडीशन पर अगर हम इसमें इस तरह से, इस तरह से अगर हम यहाँ पर एक fuse लगा दें, ठीक है, इस तरह से fuse लगा दें, अब यहाँ पर फेस दें, अब यहाँ पर न्यूट्रल दें, अब यहाँ पर क्या होगा, अगर कोई इस सर्किट में कोई प्रॉब्लम आती है तो switch हमारा अगर ऑन भी रहता है तो जैसे मान लीजिए हमने दो एम्पियर का यहाँ पे fuse लगा दिया, जैसे ही दो एम्पियर से ऊपर करंट अगर या शॉर्ट सर्किट के कारण किसी भी कारण से, मान लीजिए यह जो हमारा बल्ब है वह एक एम्पियर का करंट पे आराम से स्मूथली काम करता है। अब किसी कारण से मान लीजिए यहाँ पर शॉर्ट सर्किट होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो यह जो सर्किट है वह दो एम्पियर से ऊपर जैसे ही करंट लेगा, ये fuse हमारा अपने आप बिना किसी समस्या के ओपन हो जाएगा, पिघल जाएगा हमारा, जिससे क्या होगा, सप्लाई फेस जाना ही बंद हो जाएगा और हमारी ये पूरी wiring, बल्ब, ये सारी चीज़ें हमारी बच जाएंगी। इसमें क्या है, ये सप्लाई ये पास करता ही रहेगा, ये हमारा switch जल जाएगा, बल्ब जल जाएगा, wiring पूरी जल जाएगी। तो हम fuse इसीलिए लगाते हैं कि यह सबसे कमज़ोर हिस्सा होता है। जैसे ही रेटेड करंट, जो इसकी निश्चित जो करंट है उससे जैसे ही ऊपर करंट फ्लो होगी, तुरंत fuse हमारा ओपन हो जाएगा। अगला है हमारा कृत्रिम श्वास विधि क्या होती है। तो fuse तो आपके समझ में आ गया होगा कि क्या होता है। अब कृत्रिम, अब यहाँ पर क्या है, कुछ जगह पर यहाँ पर fuse की जगह पर हम एमसीबी का भी यूज, यूज, यूज करते हैं। एमसीबी भी सेम fuse की तरह काम करती है। इसकी जो आ, मतलब करंट रेटिंग होती है, इसकी जो ट्रिपिंग जो एक्यूरेसी होती है 1.25 एम्पियर होती है, ठीक है। मतलब जितना आप, जितनी आपको जरूरत है उसका 0.25 जैसे ही बढ़ेगा करंट, तुरंत एमसीबी हमारी ट्रिप कर जाएगी।
अब अगला है हमारा कृत्रिम श्वास विधि क्या होती है। तो देखिए, कृत्रिम श्वास विधि क्या होती है कि जब किसी व्यक्ति को विद्युत का झटका लग जाता है या किसी संपर्क, विद्युत के संपर्क में आ जाता है तो निश्चित बात है वो बेहोश हो जाएगा। बेहोश होने की स्थिति में उसकी जो फेफड़े हैं वो काम करना बंद कर देते हैं, ठीक है, उसके हृदय की धड़कन रुक जाती है, काफ़ी हद तक धीमी हो जाती है। उस वक्त उसे कृत्रिम श्वास विधि देना बहुत ही आवश्यक है। अब इसमें कई प्रकार की विधियां होती हैं, जैसे कि मुंह से मुंह में सांस देना। अब इसमें क्या होता है कि आप उसके मुंह पर, कोई व्यक्ति है उसके मुंह पर आप आ, सांस देंगे, तेजी से ग्लो करेंगे, उससे क्या होगा, उसके फेफड़े फूलेंगे। फिर आप दोबारा कुछ देर के बाद फिर आप देंगे, या बार बार जब प्रक्रिया होती है तो उससे क्या होता है, फेफड़े उसके काम करना शुरू हो जाते हैं और उस व्यक्ति की जान बच जाती है। मतलब ये हमारा फर्स्ट एड, प्राथमिक उपचार की ये विधि होती है, जो हमारी कृत्रिम श्वास विधि होती है। उसके बाद फिर आप डॉक्टर को बुला लीजिए, कहीं पर भी उसकी इलाज करा लीजिए, वो तो ठीक है, लेकिन पहले तो उसकी फेफड़ों को एक्टिव करना जरूरी है ना। पहले तो उसकी जांच जान ही बचाना जरूरी है कि उसको सांस तो लेना पहले वो शुरू करे। तो कृत्रिम श्वास विधि जो होती है, जैसा नाम से ही क्लियर है, कृत्रिम श्वास विधि, तो यही होती है कि कृत्रिम रूप से आपको सांस देना। नेचुरली वो सांस नहीं ले पा रहा है तो आपको कृत्रिम रूप से सांस देना है। अगला है हमारा पीपीई साधन क्या है। तो पीपीई जो साधन होते हैं हमारे, वो इसका फुल फॉर्म क्या होता है देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होते हैं हमारे पीपीई किट। अब पीपीई किट जो होता है Electrician के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, मैकेनिकल के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसमें क्या होता है कि जो उनके स्वयं की सुरक्षा के लिए जो चीज़ें दी गई हैं, जैसे कि अगर वो किसी ग्राइंडर पर काम कर रहे हैं, कोई चीज़ रगड़ रहे हैं, तो वहाँ पर फेस शील्ड या सुरक्षा चश्मा वो ज़रूर उपयोग करें। Electrician है तो वो प्रॉपर तरीके का जो आपका पी जो safety shoe है उसका उपयोग ज़रूर करें, ठीक है। जो उसके जो इंसुलेशन जो उसके टूल हैं वो प्रॉपर तरीके से इंसुलेटेड होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो भी सुरक्षा साधन दिए गए हैं काम करने के दौरान, वो आपके प्रॉपर तरीके से आप उनका उपयोग करके ही कहीं पर काम करें, तो वह पीपीई साधन होते हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, जो आपकी स्वयं की सुरक्षा कर दें काम के दौरान, वो आपके पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हो जाते हैं। तो इस तरह से हमने पांच क्वेश्चनों को डिटेल में समझने की कोशिश की है। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी इन क्वेश्चनों को कभी भी अगर उनसे पूछा जाए तो वो आसानी से पूरी ईमानदारी के साथ जवाब दे पाएँ। और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई कन्फ्यूजन है, तो उसको भी कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।